TakeStone.com.
आज की ये वीडियो फैक्चुअल के साथ साथ परसुइंग भी होने वाली है which can turn your life in ease क्योंकि ऐसा मैं नहीं, बल्कि मेरे रेफरेंसेस की ये बेस्ट सेलर्स बुक कह रही हैं, जिनके ऑथर खुद में एक लाइफ चेंजर रोल मॉडल साबित होते हैं। Human life individually and psychologically हर किसी के लिए टफ होती है, बशर्ते लाइफ में टफनेस की उनकी एक अपनी डेफिनेशन है। पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने सेल्फ मैनेजमेंट एंड ब्रेन के सिंक्रोनाइजेशन वाले रिसर्चेज पे अपने लाइफ के अच्छे वक्त को लगा के प्रैक्टिकल थेरेपीज बनाई हैं, ताकि लाइफ के लो फेजेज जो कि एक बिटर फैक्ट है, उनको संभालना हमारे लिए और भी आसान बन सके। तो मैं पार्टिकुलर उन बुक्स के खास कंटेंट्स को वन बाय वन एनलाइटन करूँगा। danielkanheman, जो कि एक नोबल लॉरिएट ऑथर हैं, अब इनकी लिखी हुई book thinking fast and slow, अब ये बुक काफी बड़ी हस्तियों के फेवरेट लाइब्रेरी कलेक्शन में से एक है। इस बुक के अकॉर्डिंग ह्यूमन ब्रेन दो सिस्टम में कैटेगराइज्ड हैं। सिस्टम वन हमारी डेली हॉबीज और कॉमन सेंस के बेसिस पे बिना लॉजिक के इमीडिएट थिंकिंग करता है। एज if अगर मैं आपसे टू प्लस टू पूछूँ तो आप बिना ज्यादा सोचे तुरंत फोर आंसर करोगे। वहीं दूसरी तरफ सिस्टम टू लॉजिक्स और फैक्ट फिगर के बेसिस पे थोड़ा टाइम लेकर आंसर करती है। जैसे अगर मैं आपसे पूछूँ 927 माइनस टू फिफ्टी टू प्लस 869, तो आप शायद थोड़ा वक्त ले लोगे। अब ये दोनों सिस्टम ही इंपॉर्टेंट है, बस उसका इस्तेमाल कब, कहाँ, कैसे करना है ये आपको बुक्स में अप्रोप्रिएटली मेंशन मिलेगा। अब मैं इनमें से एक कंटेंट AVAILABILITY BIAS के बारे में बात करूंगा। पार्टिकुलरली अगर मैं आपको कोई ऐसी न्यूज़ बताऊं जिसके बारे में आपको पहले से कोई आइडिया नहीं है, या कोई ऐसी चीज रिपीटेडली बताऊं, तो वो बात आपके बिलीफ सिस्टम में घर कर जाएगी और बिना ज्यादा सोचे आप उस चीज को मान भी लोगे, इनफैक्ट शेयर भी करोगे। एज if मैं आपको बता दूं कि इस बार के जून के सोलर एक्लिप्स के कारण हमारी बॉडी एक खास तरह की स्किन डिजीज से सफर करेगी, तो ये चीज अब सोशल मीडिया फॉरवर्ड बन जाएगी और कई लोग इसके होम रेमेडीज भी बताना स्टार्ट कर देंगे, या फिर किसी पार्टिकुलर सैनिटाइजर जिसकी एवरेज क्वालिटी हो और उसका एड टीवी पे बार बार दिखाया जाए कि ये इंडिया की सबसे बेस्ट सैनिटाइजर है, तो शॉप्स के डिस्प्ले में से आप वही सैनिटाइजर परचेज करोगे, इसके काफी ज्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ हमारा सिस्टम वन काम कर रहा है, जिसने बिना फैक्ट फिगर या किसी रिसर्च के चीजों को मान लिया कि यही सच है। अब आप सोच सकते हो यह किस कदर हार्मफुल भी हो सकता है, ठीक उसी तरह जैसे पैंडेमिक में ये फैक्ट्स वायरल हुए और लोगों ने बिना सोचे समझे सूचना जनहित में जारी कर दी। तो नेक्स्ट टाइम बिना किसी ऑथराइज्ड प्लेटफॉर्म के डिक्लेरेशन या सर्टिफाइड न्यूज या कोई भी इंफॉर्मेशन बिना कंफर्म किए ना खुद माने और ना ही किसी को फॉरवर्ड करें। और बड़ी-बड़ी ब्रांड्स और प्रोडक्ट कंपनीज भी हमारी इसी सिस्टम वन का फायदा उठाती है और बार-बार अपने प्रोडक्ट्स को ऐड दिखा के हमें चूना लगाती है। नेस्ले के मैगी जैसे प्रोडक्ट से तो आप वाकिफ ही होंगे, तो रिसेंटली इन्होंने एडमिट भी किया है कि इनके 60% से ज़्यादा प्रोडक्ट हेल्दी नहीं है।
अब ये बुक josephmurphy की लिखी हुई है, जिनकी एक्सपर्टीज फील्ड वाइज काफ़ी ज़्यादा वाइड है और इन्होंने 30 से ज़्यादा किताबें लिखी हैं, जिसमें से ये बुक पब्लिश होते ही बेस्ट सेलर बुक बन गई और 1963 में इसकी मिलियन से ज़्यादा कॉपी सोल्ड हुई। अब इनके अकॉर्डिंग भी ह्यूमन ब्रेन दो तरह से बटा हुआ है, पहला कॉन्शियस माइंड, दूसरा subconscious mind. Subconscious mind बिना किसी लॉजिक के काम को एग्जीक्यूट करती है अपने डेली हैबिट्स के बेसिस पे। ब्रेन की 90% एक्टिविटीज को यही हैंडल करती है। दूसरी तरफ कॉन्शियस माइंड लॉजिकली सोचती है और सब कॉन्शियस माइंड को कमांड देती है। चलो एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए ह्यूमन ब्रेन एक प्लेन है, तो इसका कैप्टन होगा कॉन्शियस माइंड, जो कि प्लेन को बस ऑपरेट कर रहा है और साथ ही साथ पैसेंजर्स और क्रू मेंबर्स को कमांड कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ क्रू और पैसेंजर सब कॉन्शियस माइंड है, जो कि बिना किसी आर्ग्यू के कैप्टन पे फेथ रख के फ्लाइट में ट्रेवल कर रहे हैं और कैप्टन के अनाउंसमेंट को फॉलो कर रहे हैं। अब हम हमारे किसी भी काम के एग्जीक्यूशन में इसी सब कॉन्शियस माइंड को यूज करते हैं। लाइक like, आप अपने फ़ोन या कंप्यूटर के पासवर्ड या पैटर्न को बिना ज़्यादा सोचे अप्लाई करके यूजुअली अनलॉक करते हो, क्योंकि ये आपकी सब कॉन्शियस माइंड में फिट हो गई है ड्यू टू डेली हैबिट्स। पर जैसे ही आप न्यू पासवर्ड या पैटर्न सेव करते हो और दूसरे दिन अप्लाई करते हो तो आप मोस्टली अपने पहले वाले पिन को ही डाल देते। फिर एरर डिस्प्ले होने के बाद आपकी कॉन्शियस माइंड आपको रिकॉल कराती है कि आपने अपना पिन रीसेट किया था। तो अब इनका डिस्कशन क्यों? हम अक्सर अपनी काफ़ी बुरी आदतों को छोड़ के अपने किसी नई आदत से रिप्लेस या रूटीन में नई चीज़ें शामिल करने की कोशिश करते हैं। Like we try to wake up in early morning और 80% से ज़्यादा चांसेस हैं कि आप नेक्स्ट मॉर्निंग ही लेट उठते हो डेली की तरह। तो रीज़न है कि आपने ये डिसीजन अपने कॉन्शियस माइंड को दिया, बट सब कॉन्शियस माइंड में वो इन्फॉर्मेशन नहीं गई, इसी कारण ये चीज़ें फेलियर रही। तो अब इनके सॉल्यूशन की बात करते हैं। हमारी सब कॉन्शियस माइंड सबसे ज़्यादा हमारे सोने के वक्त फ्री होती है टू अडेप्ट एनी इंफॉर्मेशन। तो हमें बस करना यह है कि रात में सोने से बिफोर 50 मिनट अपने फ़ोन को एक साइड रख देना है और सारी नेगेटिव चीज़ें यानी कि प्रॉब्लम्स को सोचने के बजाय सॉल्यूशन के बारे में सोचने की कोशिश करें। लाइक like, हमें यह नहीं सोचना कि मैं डेली लेट जागता हूँ, इस कारण से मेरा यह काम नहीं हो पाता और मेरी हेल्थ खराब हो रही है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इनफैक्ट हमें इन चीज़ों को पॉजिटिव वे में सोचनी है कि अगर मैं सुबह डेली जागता हूँ तो मुझे इतने सारे बेनिफिट्स हैं। अब आपका सब कॉन्शियस माइंड एक बच्चे की तरह इसकी रट लगाते हुए इसे फीड करता है और काफ़ी हद तक कुछ समय तक इसे इनटेक करता है और आपकी डेली की इस टेक्निक के कारण वो आपकी नई अच्छी आदत बन जाती है। अब ये टेक्निक काफ़ी लोगों ने पर्सनली अपनाया है, so just look after this, क्योंकि अब लोगों में सही गलत का फर्क तो है पर टफनेस गलत से सही की ओर मूवमेंट करने में है। तो ये बुक आपको अपने सब कॉन्शियस माइंड की इंपॉर्टेंस और ऑपरेशन से आपको प्रॉपर गाइडेंस देता है।
अब वैसे तो ये बुक मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज पे बेस्ड है, पर persuasion टेक्निक्स को हम लाइफ के किसी भी स्टेजेस पे कंसिडर कर सकते हैं। अब इसमें एक कीवर्ड है रेसिप्रोकेशन। इसे जनरलाइज करूं तो जैसे आप किसी को अगर किसी भी वे में हेल्प करते हो या एनी काइंड ऑफ फेवर, तो इन फ्यूचर वो भी आपको विलिंगली या अनविलिंगली हेल्प करने के लिए कंपेल्ड हो जाता है। लाइक like, अक्सर ऑनलाइन ट्यूटर्स आपको आपके डिजायर टॉपिक्स पे समराइज यूट्यूब वीडियोस या फ्री के स्टडी मटेरियल पीडीएफ में सर्व करते हैं, जो कि एक्चुअली मनी वर्थ है, but still they are offering free but not an eye of mankind. क्योंकि अगर आपको उनके स्टफ्स बेनिफिशियल लगते हैं और इन फ्यूचर वैसी कोई भी टॉपिक्स के आपको पेड कोर्सेज परचेज करनी हो जो उनसे बिलोंग करती है, तो आप उन्हीं के पैकेज या सब्सक्रिप्शन लेते हो जिसको वो ऑलरेडी रिकमेंड करते हैं। अब हम इसको डेली लाइफ में कैसे यूज कर सकते हैं? तो देखा जाए हर इंसान किसी न किसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा होता है, लाइक स्कूल, कॉलेज, ऑफिस, और आपको कभी भी किसी भी तरह की जरूरत अपने कलीग या बैचमेट से पड़ सकती है, और तब डायरेक्टली हेल्प मांगने पर मेजोरिटी चांसेस हैं कि वो रिफ्यूज कर दे या आपको बो डाउन वाली फीलिंग भी आ सकती है। सो, अब ये टेक्निक कहती है कि if you are already good in something like subject या टास्क, then आप किसी भी नीडी इंसान को उस चीज में पहले से ही सेल्फ साइड हेल्प करो या एफर्ट शो करो बाय हेल्पिंग जेस्चर। अब तब आपकी इमेज उनके लिए केयरिंग बन जाती है। सो इन फ्यूचर जब आपको किसी भी तरह की हेल्प की जरूरत होती है और लोगों के एक्नॉलेजमेंट में यह बात आ जाए तो आपको बिना मांगे ही हेल्प मिल जाती है। वैसे देखा जाए तो इसमें मैनिपुलेशन जैसा कुछ नहीं है। ऐसा करने से आपके गुड कर्माज ही स्कोर होते हैं और आपकी स्किल या नॉलेज शार्प होती है। सो यहाँ प्राइवेटाइज्ड माइंडसेट रखने का कोई फायदा है नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली आपको बिना मांगे या झुके फेवर ऑफर हो रहा है। सो मांगने से पहले करने की फितरत को कायम रखें। अब इसमें ऑथर अपने बच्चे को इस बार के दिसंबर में आने वाले क्रिसमस पे गिफ्ट में कोई भी एक टॉय दिलाने का कमिटमेंट करते हैं। अब शॉप्स वालों की तो जनरली सीजन सेलिंग होती ही है, पर ऑफ सीजन यानी जनवरी और फरवरी में उनके सेल्स काफी ज्यादा गिर जाते हैं। तो अब वो टीवी पे अपने उन्हीं टॉयज का ऐड देते हैं जिनका स्टॉक जनवरी या फरवरी का है। ऐड में आने वाले टॉय को देखकर बच्चा ऑथर से उसी टॉय का डिमांड करता है। पर जब क्रिसमस के टाइम ऑथर अपने बच्चे के साथ जाकर टॉय शॉप पे वो टॉय मांगते हैं तो शॉप वाले बड़े चालाकी से उस टॉय को आउट ऑफ स्टॉक बता देते हैं। पर ऑथर बच्चे को कैसे निराश कर सकते थे? उन्होंने फिलहाल के लिए एक नॉर्मल टॉय परचेज किया और फिर जनवरी और फरवरी में जब न्यू स्टॉक आया तो बच्चे को उसकी डिजायर्ड टॉय भी दिला दी। इस तरह शॉप्स वालों ने अपने दिसंबर के साथ साथ जनवरी और फरवरी के सेल्स को भी बरकरार रखा।
अब मानते हैं कि आपका कोई एग्जाम दिसंबर में है और उसके पहले अक्टूबर में किसी और सब्जेक्ट का भी एग्जाम है, तो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट अक्टूबर और दिसंबर में होने वाले एग्जाम की preparation before one month respectively सितंबर और नवंबर में करेंगे और फुल टाइम लगे रहेंगे। सो द कैच इज, आपको अपनी प्रिपरेशन अभी से ही स्टार्ट करनी है। यहाँ आपको करना बस ये है कि फुल जून आपको दिसंबर वाले एग्जाम के लिए पढ़ना है, फिर जुलाई में आपको दोनों एग्जाम्स के लेंथी एंड कंसेप्चुअल टॉपिक्स को पढ़ना है, फिर both of August and September में आपको अक्टूबर वाले एग्जाम्स के लिए पढ़ना है और फिर एग्जाम्स होते ही आपको अक्टूबर नवंबर मिला के दिसंबर वाले के लिए पढ़ना है। इस तरह आप अपना अभी से लेकर एग्जाम तक के समय को ईजिली कम कम मेहनत में consistency के साथ यूटिलाइज कर सकते हो। आपको लास्ट मोमेंट पर पीयर प्रेशर में दिन रात पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। इस तरह commitment एंड consistency आप लाइफ के किसी भी स्टेज पे यूज करके अपने आप को सक्सेसफुल बना सकते हो। अब ये बुक न्यूयॉर्क टाइम्स की बेस्ट सेलर बुक्स में से रही हैं, जिनकी 2 मिलियन से ज़्यादा कॉपीज सोल्ड हो चुकी हैं। बेसिकली इस बुक में हैबिट्स के नेचर एंड सॉल्यूशंस को डिस्कस किया गया है। अब उसमें से मुझे जो इंटरेस्टिंग लगी I would like to share with you. Generally लोगों को पता होता है उनकी कौन सी आदतें बुरी होती हैं और कौन सी अच्छी, बस प्रॉब्लम ट्रांसफॉर्मेशन का है। तो ऑथर के अकॉर्डिंग किसी भी हैबिट को बदलने का एक 4 स्टेप्स फॉर्मूला है। The first one is cue, means alertness या hint. The second craving means उसको लेकर बेचैनी। द थर्ड रिस्पॉन्स यानी आप उसे कैसे ट्रीट करते हैं। एंड द फोर्थ रिवार्ड, वो आपके लिए सेटिस्फाइंग है या नहीं। अपनी किसी भी आदतों को बदलने के लिए या किन्हीं बुरी आदतों को छोड़ अच्छी को अडेप्ट करने के लिए हमें इन्हीं 4 पिलर्स पे वर्कआउट करना होगा। अब, अब इन चारों स्टेप्स को एक डिमॉन्स्ट्रेशन से समझते हैं। लाइक like आपको लगता है कि आप सोशल मीडिया के ओवर यूज से ग्रसित हो और आपको ये इम्प्रूव भी करनी है, तो सबसे पहले आपको अपने क्यू को रजिस्ट करना होगा। Like if someone message you and comments over your any post, तो आपको नोटिफिकेशन मिलता ही है विद सम साउंड बेल और पॉपअप ओवर योर स्क्रीन। तो आपको उस पार्टिकुलर ऐप का नोटिफिकेशन सिस्टम बंद करना होगा और पॉपअप को ऑफ करना होगा, ताकि आप बस अपने लीजर टाइम पे ही उसे चेकआउट कर पाएं। रही बात क्रेविंग की, तो इन बिगनिंग आपको हमेशा लगेगा कि आप अपना अकाउंट एक्सप्लोर करो या स्क्रीन को स्क्रॉल करते जाओ। इन that case आपको उस समय उसके डिसएडवांटेज के बारे में सोचना है। लाइक सोशल मीडिया चलाने वाला वक्त आपके उन समय को रिप्लेस कर रहा है जिसमें आप अपना 2 असेसमेंट कंप्लीट कर सकते थे, आप एक मॉक दे सकते थे, या आप अपने स्किल्स या अपने पैशंस पे वर्कआउट कर सकते थे, या वो इंटरनेट डाटा आप किसी एजुकेशनल लेक्चर्स को देखने में भी लगा सकते थे।
The third one is response. अब इसे आपको डिफिकल्ट बनाना होगा। लाइक like, आप अपना अकाउंट लॉग आउट करके रखें और आईडी को फॉरगेट कर दें, जिससे आपको हर बार लॉगिन करने के लिए आईडी पासवर्ड टाइप करने की मेहनत करनी पड़े। स्क्रीन लॉक में फेस या स्वाइप की जगह कॉम्प्लिकेटेड पैटर्न या बड़ी पिंस रखें। काम करते वक्त फोन को दूर रख दें, जिससे उस तक पहुंचने में मेहनत लगे, या डेटा पैक मिनिमम रखें ताकि आपको ये लगे कि आपका डेटा लिमिटेड है तो काम के लिए ही बचा कर रखना है। And the fourth one is reward. अब आपको इसे अनसेटिस्फाइंग बनाना होगा। लाइक like, आपको दिमाग में यह बात डालनी होगी कि आपके किसी फ्रेंड ने आपको अगर मैसेज किया है तो वो आपके लिए मायने नहीं रखती, या फिर कोई भी पोस्ट का कमेंट आपके लिए उतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं है जितना आपके आज के टेस्ट के अच्छे मार्क्स। अब ये सेम फोर स्टेप्स फॉर्मूला आप अच्छी आदतों को बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आपको अपने फिटनेस पे ध्यान देना है, लाइक बॉडी बिल्डिंग या वेट लूज करनी है, तो आपको अपने क्यू को ऑब्वियस बनाना होगा। मीन्स आपको सुबह उठने के लिए एक फोन पे अलार्म लगाना होगा जो कि आपके बेड से दूर आपके वाटर बोतल के बगल में रखा होगा, जिस पे जॉगिंग का स्टिकी नोट लगा रखा होगा, जो आपसे इतनी मेहनत कराएगा जिसके लिए आप बेड से उठने के लिए कंपेल्ड हो जाओ। फिर वाटर बोतल का एक सिप लेना जरूरी समझो और वो स्टिकी नोट आपको अपनी डिजायर रिमाइंड कराए। रही बात क्रेविंग की, तो आपको इसे अट्रैक्टिव बनाना होगा। लाइक आपको अच्छी डाइट के लिए अच्छे अच्छे अट्रैक्टिव बोटल्स में हेल्दी ड्रिंक्स रखने होंगे, अच्छे स्पोर्टी आउटफिट्स जो आपको उसे पहनने को प्रोवोक करेंगे। आपको जैसी बॉडी अचीव करनी है वैसी बॉडी वाले किसी पर्सन की पिक या वीडियो देखनी होगी। फिर आता है रिस्पॉन्स। यहाँ इसे आपको आसान बनाना होगा। लाइक आप अपने वर्किंग डेस्क पे हमेशा एक वाटर बोतल रखें जो आपको हाइड्रेटेड रखने को याद दिलाएगी। अपने फ्रिज में सिर्फ हेल्दी एडेबल्स ही रखनी होगी जो आपको फील कराएगी कि आपके पास खाने के लिए एक ओनली ऑप्शन है। आपका जिम आपके घर के पास हो, जिससे आपको ये ना लगे कि आपको काफी दूर जाना है या फिर वेदर खराब होने के कारण आप आज ना जा पाओ। आपको अपने आप को एक सेटिस्फाइंग रिवार्ड भी देना होगा। लाइक आज की एक्सरसाइजेस के बाद अपनी सारी exercises counts like pushups, pullups, crunches counts, weight plates सारी एक चार्ट बना के लिखो और एट लास्ट एक अच्छी सी पिक पोस्ट करो जिसके कमेंट्स आपको इनकरेज करें और दूसरों को भी इंस्पायर करेगी। तो ये थी कुछ facts and hacks through some interesting books. In order of length of video, let's finish over this point. Hope so it will work for minimum one person. That will be more than enough for me. To buy the book, link is in the description.
Takestones.com.